जय श्री राम। मैं पंडित हरीश गौतम ज्योतिषाचार्य और शुभ काम करने से पहले भगवान का थोड़ा स्मरण किया जाए। अंत काल रग परपुर जाई, जहाँ जन्म हरि भक्त कहाई। अर्थात जब कभी किसी का काम नहीं होता, अंतिम क्षण आ जाते हैं, तब प्रभु का गुणगान गाया जाता है और वो बेड़ा पार कर देते हैं उस कार्य को। कामयाबी मिल जाती है, ऊंची बुलंदी पे मतलब चढ़ जाता है। यही एक भगवान का आशीर्वाद है। जब सबसे पहले आप लोग उठें और प्रभु को नमन करें। नमन करने की विधि कैसे होती है, जरा ध्यान दें। हाथ को ऐसे जोड़ें करें और हाथ की तरफ मेरा ध्यान दें कि हाथ को कैसे जोड़ा जाता है प्रभु के आगे। हाथ की लीला देखिए। जब हम गुरुकुल में थे, जब हम लोगों ने ये शिक्षा ग्रहण करी तो सबसे पहले नमन किया जाता है। नमन कैसे करते हैं? ऐसे हाथ जोड़ा है प्रभु को, फिर आपको ऐसा करना है, आपको हाथ फिर दोबारा वैसे ही करना है, फिर आपको ऐसे करना है, फिर ऐसे करने के बाद मुट्ठी को ऐसे प्रेस करें और अंगूठे को ऐसे टच करके इस बीच में, ठीक है, ए, अर्पण कर और ऐसे करने के उपलक्ष्य में इनको हाथों को ऐसे करके और ये अंगूठा फिर ऐसे करने के बाद, ऐसे करने के बाद और ऐसे करने के बाद प्रभु को नमन करें। इसे हमारी भाषा में कहा जाता है करन्यास, हाथों का। राइट से लेफ्ट होता है, लेफ्ट से ए, राइट होता है और फिर नमन करने के उपलक्ष्य में प्रभु को स्मरण किया जाता है। आप कोई भी मंत्र उच्चारण कर सकते हैं। लक्ष्मी जी का जो एक मंत्र आता है, सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य स्थान्वितः मनुष्य मत प्रसादेना भविष्यति न संशय। ये लक्ष्मी जी का मंत्र है, उच्चारण क्या करें। आज सबसे पहले हम लोग राशियों के बारे में एक टैली करते हैं। एक ध्यान दें कि मैं डेली आपको अपने यूट्यूब चैनल गौतम ज्योतिष कार्यालय के नाम से मैं आपको डेली फलादेश मतलब मैं देता हूँ बारह की बारह राशियों के लिए। और आप कृपा करके आगे चैनल चलने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट है ज्योतिष के अनुसार तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है nine eight nine six two four seven triple five.
मैं मोबाइल पे आप संपर्क कर सकते हैं, मेरा व्हाट्सएप नंबर भी है। अगर आप कुछ मशवरा लेना चाहते हैं तो मेरे से ज़रूर कंसल्ट कर सकते हैं आप लोग। मेष राशि, मेष राशि आज ठीक है। उज्जवल भविष्य के लिए आप लोगों का सादर आमंत्रित है और आज का दिन आपके लिए शुभ मंगल एक कार्य होगा, क्योंकि मैं इसमें आप लोगों को उपाय नहीं देता। अगर आप लोगों को उपाय लेने हैं तो आप मतलब मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आज उज्जवल भविष्य है, अच्छे कामना के लिए और भगवान को नमन करें कि आज आपका शनिवार है और शुभ कार्य आपका मंगल होगा। इसके बाद आती है राशि वृष राशि। वृष राशि भी आज ठीक है, लगभग तीन बजकर चालीस मिनट दोपहर तक आपकी आज राशि ठीक है। थोड़ा इसके बाद आपका थोड़ा माइंड थोड़ा कन्वर्ट हो सकता है, तो थोड़ा ध्यान दें और तीन चालीस से पहले पहले आप लोगों का समय ठीक है। तीन चालीस के बाद थोड़ा आपका खराब फ्यूचर मतलब माना जाता है आज के दिन, प्रेजेंट के दिन। मिथुन राशि वालों के लिए <clears throat> कल मैंने पूरा फलादेश मिथुन राशि के लिए मतलब मैंने बनाया था। तो मिथुन राशि आज के दिन सैटरडे दिन हनुमान जी की वो आराधना करें। और वैसे आज का दिन जो शास्त्र मतलब बोलता है मिथुन राशि के लिए ठीक है, काफ़ी उज्जवल है। उज्जवल के साथ में भगवान का मनोरथ पूर्ण करें और हनुमान चालीसा का अध्ययन करें मिथुन राशि वाले। इसके बाद आती है कर्क राशि। कर्क राशि भी आज दो बजकर चालीस मिनट से पहले खराब है। थोड़ा दारू का आज संबंध कम करना, क्योंकि शनिवार है, शनि वक्री है और दारू का संबंध कम करेंगे तो उससे आप लोगों को फल मिलेगा। वैसे आज राशि ठीक है। सिंह राशि, सिंह राशि भी आज लगभग सुबह के दस बजकर चालीस मिनट के बाद आपकी राशि उज्जवल होगी, ठीक होगी, कामयाबी आप लोगों को मिल सकती है। इसके बाद आती है कन्या राशि। कन्या राशि का जो आज का जो टाइम पीरियड है, ठीक है, छः बजकर चालीस मिनट से आज प्रारंभ होता है प्रातःकाल में, जब आप मतलब मेरी न्यूज़ आप लोग देख रहे होंगे। छः बजकर चालीस मिनट से चालू होगा और ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट मिनट तक, ठीक है, थोड़ा आप अपसेट रहेंगे और मतलब मन में अनप शनप की मतलब बातें चलती रहेंगी और कोई आपका विरोधी आपका पीछा कर रहा होगा। ग्यारह चालीस के बाद आपका भविष्य आज के दिन शुभ रहेगा। तुला राशि भी आज लगभग ठीक है। इसका जो टाइम पीरियड मतलब हम लोग मतलब निकाल रहे हैं तीन बजकर चालीस मिनट प्रातःकाल से, और इसका जो टाइम पीरियड आगे तक का जो टाइम पीरियड है वो टाइम पीरियड पड़ेगा छः बजकर उनतालीस मिनट तक का। बाकी ठीक है, अपने भविष्य के आगे के लिए उज्जवल के लिए तरक्की करें और कामयाब आप लोगों को मिलेगी। इसके बाद आती है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि आज हमने लोगों ने देखी है कि आज सारा दिन डिप्रेशन पे आप लोगों का रहेगा, थोड़ा बी केयरफुल, सावधान रहें। इसके बाद आती है धन राशि। धन राशि के लिए आज आपको कैसा आप लोगों का भविष्य होगा। नंबर एक, सबसे पहले आप लोगों को क्या काम करना है कि जब आप प्रातःकाल में जब उठेंगे सबसे पहले धरती माता को स्पर्श करेंगे। धन राशि आज सारा दिन डिप्रेशन पर रहनी निश्चित तौर पर मतलब मानी गई है।
ठीक है तो भगवान को सम्मान करें, भगवान को आराधना करो, भगवान की कामयाब कामयाबी मतलब मिलेगी आप लोगों को। थोड़ा आज का दिन थोड़ा अपसेट रहेगा आप लोगों के लिए, धन राशि के लिए। इसके बाद आती है मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए एक शुभ संदेश है ए आज कोई आपकी प्रॉपर्टी डीलिंग आपकी आज हो सकती है। <coughs> प्रॉपर्टी डीलिंग आज आपकी हो सकती है और आपके लिए <coughs> खुशखबरी है कि आप लोग कामयाबी आप लोगों को मिलेगी। दो पैसे आपके इन्वेस्टमेंट मतलब होंगे। इसके बाद कुंभ राशि। कुंभ राशि भी आज लगभग अगर देखी जाती है कि क्योंकि इनके ऊपर शनि की महादशा पहले चली हुई थी तो शनि मतलब वक्री हो चुका है, राहु मंगल मतलब आ चुका है। थोड़ी थोड़ी बातों के ऊपर कलह मतलब मिल सकता मिल सकता है। तो आज की कुंभ राशि ज्योतिष के अनुसार थोड़ी खराब रहेगी, चिंता बनी रहेगी और अनप शनप की मतलब बातें करेंगे, थोड़ा ध्यान दें। इसके बाद आती है मीन राशि। मीन राशि को अगर आज हम लोग टैली करते हैं, लगभग काफ़ी हद तक मतलब ठीक है, प्रॉब्लम आप लोगों की सोल्व हो सकती है। ये आज बारह राशियों के बारे में मतलब मैंने बताया है। आज मैं आपको बताता हूँ कर्क राशि के बारे में कि मैं स्टेप बाय स्टेप चलता, पहले मेष लीजिए फिर वृष ली है, कल मतलब मैंने मिथुन ली थी मैं, ठीक है। तो इसलिए हम स्टेप बाय स्टेप अपनी राशियों का वर्णन मतलब करते हैं। आज हमारे पास जो राशि आती है वो कर्क राशि। कर्क राशि वाले बच्चे कैसे होते हैं, कर्क राशि वाले बच्चे कैसे होते हैं, आज मैं आपको उनको बता रहा हूँ। कर्क राशि वाले निंदनीय होते हैं, चिड़चिड़े स्वभाव के, मुखमंडल पे कहना कुछ होता है, मुंह से निकलता कुछ और है। उनका जो स्वभाव होता है, होता मीठा जरूर है, लेकिन मीठे के अंदर भी, अंदर भी कड़वेपन की मतलब बात उत्पन्न होती है। कर्क राशि वालों की मैंने ऑलमोस्ट मतलब मैंने देखी है कि उनकी एक हाइट मतलब थोड़ी कम रहती है। अगर ए, अगर हाइट पाएगी तो या तो लंबे पाएंगे या बोने पाएंगे। ये कर्क राशि वालों के लिए है। <coughs> और क्या होता है उनके अंदर, क्या खास बात होती है कि अगर जब किसी से मिलना हो, अपना मतलब निकालना हो तो कुत्ते को भी मतलब बाप बना लेते हैं कर्क राशि वाले। ये इनका ऐसा <coughs> स्वभाव है। थोड़ा ध्यान है, आज थोड़ी मेरी तो थोड़ी तबीयत खराब है, आज बोला नहीं जा रहा, इसके लिए क्षमा याचना। कल आपके सामने फिर दोबारा उपस्थित होते हैं और आज आपका मंगल कार्य शुभ मतलब बना रहे और कार्य उज्जवल रहे। मेरे गौतम ज्योतिष कार्यालय को सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर जाने के उपलक्ष्य में।
और मैं कोशिश करूँगा कि ये जितने भी आपके क्वेश्चन हों ये आएंगे और मैं संडे को संडे के दिन मैं सिर्फ ये आप लोगों का क्वेश्चन का मैं आप लोगों का आंसर दूंगा। और मेरी तरफ से आपको शुभकामनाएं, शुभ मंगल कार्य आप लोगों का बने और कल्याण रहे। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और श्री बालाजी का आशीर्वाद सदा आप लोगों के ऊपर मतलब बना रहेगा। कामयाबी मिलेगी उज्जवल भविष्य के लिए। बालाजी के मंदिर में जाकर उनको प्रणाम करें और उनकी आराधना करें। और जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज की जय। पवन तनय संकट हरन मंगल मूर्ति रूप, राम लखन सीता सहित हृदय बसो सुरभूप। सियावल राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम, करो कल्याण सीता राम। बोले श्री बालाजी भगवान की।